लूपिंग की बात कर रहे थे, ठीक है, जिसमें हमें क्या क्या कवर करना है, वाइल और फॉर लूप कवर करना है, ठीक है। लूपिंग होता क्या है? अगर हम लूपिंग की बात करें तो सिंपल, जब हमें ऐसी जरूरत हो कि जब किसी स्टेटमेंट को एक से ज्यादा टाइम पे अगर आपको एग्जीक्यूट करना है, एक से ज्यादा बार आपको एग्जीक्यूट करना है, ठीक है, मल्टीपल टाइम्स अगर आपको एग्जीक्यूट करना है तो मल्टीपल टाइम्स एग्जीक्यूशन के लिए आप लूपिंग यूज करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि जैसे आपका एक स्टेटमेंट अगर S1 लिखा हुआ है, सपोज दैट, और S1 को आपको 10 टाइम्स प्रिंट करना है, तो एक तरीका क्या है, आप प्रिंट में S1, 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 S1 10 times print कर दें, मतलब एक बार प्रिंट S1 लिखें, फिर दूसरी बार प्रिंट S1 लिखें, फिर तीसरी बार प्रिंट S1 लिखें, फिर फोर्थ टाइम प्रिंट S1 लिखें, ऐसा करके आप 10 टाइम तक प्रिंट S1 S1 लिखते जाएं। जितनी बार आप प्रिंट S1 लिखेंगे उतनी बार वो प्रिंट हो जाएगा। दूसरा तरीका क्या है कि हम लूपिंग स्टेटमेंट या इटरेटिव स्टेटमेंट का यूज करें और इस पर्टिकुलर S1 को उस इटरेटिव स्टेटमेंट या लूपिंग का पार्ट बना दें, ठीक है। अब आपने उसको उसका पार्ट बना दिया, जब आपने उसका पार्ट बनाया तो क्या होगा, मल्टीपल टाइम्स बार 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 एग्जीक्यूट होता रहेगा जब तक कि आपकी कंडीशन ट्रू हो, ठीक है। तो लूपिंग स्टेटमेंट होता क्या है, it allow us to execute a statement और a group of statement multiple times. Python में दो टाइप के लूपिंग स्टेटमेंट होते हैं, ठीक है, एक होता है वाइल लूप और दूसरा होता है फॉर लूप, ठीक है। डू वाइल पाइथन में नहीं होता है, क्यों नहीं होता है और उसका ऑल्टरनेटिव क्या है, इसको हम आगे डिस्कस करेंगे। अगर वाइल लूप की बात करें तो इन जनरल हम दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के सिंटेक्स की अगर हम बात करें जैसे सी, सी प्लस प्लस और जावा की, तो वाइल लूप कुछ ऐसा सिंटेक्स होता है, आपका टेस्ट कंडीशन होता है, ठीक है। टेस्ट कंडीशन के बाद कर्ली ब्रेसेस ओपन और क्लोज करते हैं, इसके अंदर स्टेटमेंट्स होते हैं, ठीक है। अब अगर आप देखो तो वाइल अगर ये टेस्ट कंडीशन ट्रू है तो पूरा का पूरा ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। और यहां पास होता है इंक्रीमेंट आई प्लस प्लस या आई माइनस माइनस। ये जो होता है आई प्लस प्लस या आई माइनस माइनस, इसको हम बोलते हैं टर्मिनेटिंग कंडीशन। इसी के बेस पे आपका लूप टर्मिनेट होता है। ये इटरेटिव स्टेटमेंट का मेन पार्ट होता है। कैसे समझो, वाइल अब आपका टेस्ट कंडीशन ट्रू हुआ तो ये पूरा ब्लॉक एग्जीक्यूट हुआ, फिर जाके इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट होगा और फिर से वापस से जाके टेस्ट कंडीशन चेक होता है। अगर टेस्ट कंडीशन फिर से ट्रू है तो फिर से ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, फिर इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट, फिर टेस्ट कंडीशन देखेगा, टेस्ट के अंदर फिर ट्रू तो फिर से एग्जीक्यूट होगा। ऐसा कब तक चलता रहेगा, जब तक कि आपका टेस्ट कंडीशन ट्रू होता रहेगा, ठीक है। जब ये ट्रू होता रहेगा तो आपका ये बार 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 मल्टीपल टाइम आपका एग्जीक्यूशन होता रहेगा। अब आपने मल्टीपल टाइम एग्जीक्यूट कर लिया इसको, और मल्टीपल टाइम एग्जीक्यूशन के बाद जब मान लो आपका फिर से आई इंक्रीमेंट या डिक्रीमेंट हुआ और इस बार आपका टेस्ट कंडीशन फॉल्स हो गया, जिस टाइम में आपका टेस्ट कंडीशन फॉल्स होगा, ये पूरा का पूरा ब्लॉक स्किप हो जाएगा, ठीक है? तो इसका मतलब वाइल लूप करता क्या है? पाइथन में कर्ली ब्रेसेस ओपन और क्लोज नहीं होते हैं, तरीका यही है, लेकिन तरीका यही है, कर्ली ब्रेसेस ओपन और क्लोज नहीं होंगे, यहाँ हम इंडेंटेशन का यूज करेंगे, ठीक है? अब वाइल लूप क्या करेगा पाइथन में? एक ब्लॉक ऑफ कोड को इटरेट करेगा जब तक कि आपका टेस्ट कंडीशन या टेस्ट एक्सप्रेशन ट्रू होगा। जैसे ही फॉल्स होगा वो ब्लॉक स्किप हो जाएगा, ठीक है? अगर हम सिंटेक्स की बात करें तो जैसे देखो वाइल है, वाइल के पास आपके पास कंडीशन है, ये आपने देखा वाइल, और वाइल के पास आपका कंडीशन है। अब एक कंडीशन जो है आपका वाइल का, इसमें आप देखो आपने क्या किया हुआ है, जैसे ही ये कंडीशन ट्रू होगा, अब इस कंडीशन को आप या तो ब्रैकेट में लिखो या बिना ब्रैकेट के लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। अब जैसे ही आया, अब आप देखो एक टैब का स्पेस होना चाहिए। जो पाइथन का इंटरप्रेटर है वो कैसे समझेगा कि वाइल के कितने स्टेटमेंट्स हैं, तो जितने भी एक टैब के स्पेस पे होंगे वो सारे के सारे आपके वाइल के पार्ट होंगे। तो पूरा का पूरा ब्लॉक वाइल का है। इसके बाद देखो जो टैबिंग है वो आपने खत्म कर दी, मतलब जो इंडेंटेशन था वो खत्म कर दिया, इसका अलाइनमेंट वाइल के साथ ही है। तो जैसे ही नॉन इंडेंटेड लाइन आ जाता है या जैसे ही नॉन इंडेंटेड स्टेटमेंट आ जाता है, वो आपका वाइल का पार्ट हो जाता है, ए वाइल का बोल रहा हूं, वो आपका पूरे प्रोग्राम का पार्ट हो जाता है। और जिसमें आपने एक स्पेसिंग दी हुई है, ये एक इंडेंटेशन दिया हुआ है या एक टैब स्पेस दिया हुआ है, वो पूरा का पूरा वाइल का ब्लॉक होता है। तो इस सिंटेक्स से हमें समझ में आ रहा है कि कैसे हम वाइल को यूज करना चाहते हैं। वाइल, वाइल के साथ हम कंडीशन देते हैं, कंडीशन को आप ब्रैकेट के अंदर रख सकते हैं या बिना ब्रैकेट के रख सकते हैं। उसके बाद टैब दे दे के आपको इंडेंटेड स्टेटमेंट देना होता है, ठीक है, या स्टेटमेंट देना होता है। और जिसको आपको पूरे प्रोग्राम का पार्ट बनाना है उसमें कोई इंडेंटेशन देने की जरूरत नहीं होती है। दूसरी बात इसमें समझने वाली है कि कम से कम वाइल का एक स्टेटमेंट तो होना ही चाहिए, एक स्टेटमेंट तो होगा ही होगा। ये आपका एक स्टेटमेंट होना चाहिए, मतलब एक इंडेंटेशन के साथ स्टेटमेंट तो होना ही चाहिए। क्यों? क्योंकि आपने कंडीशन दी है तो उसका एक लाइन तो होना ही चाहिए, कुछ तो आप उसको एग्जीक्यूट कराओ, ठीक है। तो इसमें बात हमको ये समझ में आ गई, पहले सबसे पहले क्या होता है, कंडीशन इवेल्युएट होता है। आपका कंडीशन इवेल्युएट हुआ, अगर कंडीशन ट्रू है तो वाइल का ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। और एक कंडीशन बार बार चेक होता है, बार बार चेक होने के बाद जितनी बार ट्रू होता है उतनी बार ब्लॉक एग्जीक्यूट होता है, ठीक है। और जितनी बार ये एग्जीक्यूशन हो रहा है लूप, लूप बॉडी का, उसी को हम बोलते हैं एक इटरेशन। अब जितनी बार होगा उतने इटरेशन कहलाएँगे, ठीक है। और जैसे ही आपका कंडीशन फॉल्स होता है लूप आपका टर्मिनेट हो जाता है, ठीक है। अब हम इसको प्रोग्राम को, प्रोग्राम को करके देखते हैं कि कैसे हम इसको प्रोग्रामिंग में लाएँगे, ठीक है।
तो जैसे कि देखो, मैंने बताया आपको कि हम क्या करना चाहते हैं, एन नेचुरल नंबर्स का सम करना चाहते हैं। तो मैंने मान लो एन इक्वल टू टेन दे दिया। तो मैं क्या करना चाहता हूँ, one plus two plus three plus four plus five plus six plus seven plus eight plus nine plus ten, इसका रिजल्ट चाहता हूं मैं, ठीक है। तो मैंने सिंपल प्रोग्रामिंग लिखी, n equal to ten, sum equal to zero, और आई मैंने चालू कर दिया वन से, क्योंकि वन से मुझे सम करना है। मैंने while लूप लगाया, वाइल, और मैंने बोला i less than equal to n, ठीक है। और उसके बाद कोलन, कोलन के बाद देखो ऑटोमेटिकली इंडेंटेशन आ गया, एक स्पेस आ गया, एक टैब स्पेस। अब यहां लिखूंगा sum equal to sum plus i, और फिर मैंने लिखा आई को इंक्रीमेंट आई प्लस वन, नहीं तो बढ़ेगा नहीं तो आपका आगे वाली वैल्यू रिपीट नहीं होगी। फिर मैंने प्रिंट को पूरे प्रोग्राम का पार्ट बनाना चाहता हूं, तो मैंने लिख दिया प्रिंट, और मैंने लिखा the sum is sum, ठीक है। अब अगर आप इस प्रोग्राम को देखो तो सबसे पहले मैंने लिखा n equal to ten, फिर सम इक्वल टू जीरो से इनिशियलाइज कर दिया, आई को वन से इनिशियलाइज कर दिया। सबसे पहले लूप चेक होगा आई, तो आई कितना है one, one less than equal to ten होता है, तो सम में क्या हो जाएगा जीरो प्लस वन। अब ध्यान रखना इस while लूप का पार्ट क्या है, ये वाला, ये दोनों पार्ट है, मतलब ये दोनों लाइन है while लूप के, ये दोनों लाइन सम और आई वाले, यही दोनों लाइन वाइल के हैं, ठीक है। ये प्रिंटफ तो पूरे प्रोग्राम का है, तो जब तक वाइल की कंडीशन ट्रू होगी केवल यही दोनों लाइन एग्जीक्यूट होते रहेंगे, और जब while लूप फेल होगा तो ये आउटपुट आएगा, ठीक है। तो देखो i equal to one लिखा, one less than equal to n होता है, कंडीशन ट्रू। अब सम क्या करेगा, sum equal to sum plus i, तो सम प्लस आई मतलब zero plus one, zero plus one sum में कितना आ गया, वन आ गया। अब जैसे ही सम में वन आया, सम में स्टोर हो गया और आई की वैल्यू कर दी टू। अब टू फिर चेक होगा इससे, तो two less than equal to n होता है, मतलब two less than equal to ten है, फिर कंडीशन ट्रू, तो सम में वन पड़ा हुआ है, आई में टू पड़ा हुआ है, तो सम प्लस वन मतलब वन प्लस टू थ्री आ गया, और आई की वैल्यू भी हो गई थ्री, टू था तो थ्री हो गया, three less than equal to ten होता है, होता है, तो थ्री प्लस थ्री सिक्स, ठीक है, और आई की वैल्यू हो गई four, four less than equal to ten होता है, फिर आगे सम होगा, ठीक है, फिर आगे सम होगा, फिर आई की वैल्यू बढ़ेगी, आई फिर नाइन हो गया मान लो, पहले फाइव हुआ, सिक्स हुआ, सेवन हुआ, एट हुआ, और सम होता गया नाइन हुआ, nine less than equal to nine, sum में कोई वैल्यू पड़ी होगी और सम प्लस नाइन हो जाएगा। फिर आई की value ten, ten less than equal to n, ten होता है, होता है, तो सम में कोई वैल्यू होगी प्लस टेन, अब आई की वैल्यू हो गई कितनी, इलेवन। जैसे इलेवन हुई, eleven less than equal to ten होता है क्या, क्योंकि एन की वैल्यू तो टेन है, तो ये फॉल्स हो जाएगा। अब ये लूप आपका टर्मिनेट हो गया। अब आगे जाएगा, बोलेगा print f, sorry print the sum is sum, print the sum is sum, तो कितना आ जाएगा 55, ठीक है।
तो अब अगर इसको आप देखना चाहते हो एक एक स्टेप पे क्या आउटपुट आ रहा है तो इसको भी क्या करो वाइल का पार्ट बना दो। अगर आपने वाइल का पार्ट बना दिया, समझो मेरी बात को, जैसे अभी हमने देखा ये आउटपुट तो ऐसा आ रहा है, अब मैं इसको अलग से ले लेता हूँ। देखो मैंने क्या किया, इसको वाइल का पार्ट बना दिया। अब आउटपुट देखोगे तो क्या हुआ, पहली बार अब ये sum equal to sum plus one, a zero, a sum plus one हुआ, आई की वैल्यू वन है, one less than equal to ten हुआ, कंडीशन ट्रू, सम में क्या आएगा जीरो प्लस वन, आई की वैल्यू हो गई two, the sum is sum, print हो गया क्योंकि ये प्रिंट एफ वाइल का पार्ट है। अगली बार अगर अपन देखें तो अब आपके पास सम पे पड़ा हुआ है वन और आई की वैल्यू है two, two less than equal to ten होता है, होता है, अंदर आएगा लूप के, अब लूप पे पूरा है, लूप के अंदर पूरा का पूरा पार्ट है, तो वन प्लस टू कितना हो जाएगा थ्री, अब आई भी कितना हो जाएगा थ्री, ये देखो थ्री हो गया। अगली बार three less than equal to three होता है, सम के पास थ्री पड़ा हुआ है, three plus three six, I हो गया फोर, तो ये सिक्स हो गया, फिर सिक्स प्लस फोर टेन, ऐसे ही आपके ऐड होते जाएंगे और प्रिंट होते जाएंगे। मतलब अगर आप इन दोनों प्रोग्राम में डिफरेंस देखो बेटा, तो दोनों प्रोग्राम में डिफरेंस ये है कि यहां हम पूरा सम करवाने के बाद प्रिंट करा रहे हैं, क्योंकि प्रिंट यहां लिखा हुआ है लूप के बाहर। यहां हम क्या चाहते हैं कि हम जो सम हो वो होता जाए और फिर हम प्रिंट कराएं, ठीक है। अब अगर इसी प्रोग्राम को अगर मैंने बिना ब्रैकेट के लिखा, जैसे देखो ऐसा, तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी बेटा, और ये हमने ऐसा लिख दिया तो भी कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा। मतलब आप ब्रैकेट में कंडीशन दो ना दो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तीसरी बात, अगर बेटा आप चाहते हो, अगर आप कुछ ऐसा चाहते हो कि अब आपने प्रिंट ऐसा दिया और एन में आप जितना नंबर दो, जो भी वैल्यू दो, वहां तक सम हो, मतलब अगर मैं हंड्रेड दूं तो हंड्रेड तक सम हो, ठीक है। तो अब मैंने क्या कर दिया, n equal to eval function का यूज किया और इनपुट ले लिया, इनपुट में मैंने लिख दिया एंटर वैल्यू। अब जिस टाइप की वैल्यू दोगे ईवैल अपने आप कन्वर्ट कर लेगा उसमें, उस टाइप के में। या तो आप यहां पर इंट लिख दो, इंट फंक्शन यूज कर लो, क्योंकि याद करो जो इनपुट फंक्शन होता है आप वैल्यू कोई भी दो वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देता है। तो अगर स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर देगा तो या तो आपको यहाँ इंटीजर लेना पड़ेगा, इंटीजर फंक्शन का यूज करना पड़ेगा जिससे कि जो वैल्यू है इंटीजर में कन्वर्ट हो जाए, या आप इवेल ले लो तो आप डेसिमल वैल्यू भी ले पाओगे। मतलब वो ऑटोमेटिकली अगर फ्लोट है तो फ्लोट में ले लेगा, इंटीजर है तो इंटीजर मिलेगा, इवेल में आपको ऐसी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो मैंने इसलिए इवेल ले लिया। अब एंटर है वैल्यू, अब मैंने हंड्रेड लिख दिया बेटा, तो one plus two plus three plus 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 hundred तक जो भी सम होगा वो आ जाएगा। तो the sum is five zero five zero. Is that clear to all of you? Yes और नो? क्लियर है या नहीं है बेटा बताओ? यहां तक बात समझ में आ गई? क्लियर हो रहा है?
Clear sir.
अब मैंने इसमें चेंज किया, अब मैंने क्या किया,
Clear sir.
अब मैं ऐसा करता हूँ कि वाइल का कोई भी स्टेटमेंट ही नहीं देता हूँ। कोई भी स्टेटमेंट नहीं। तो देखो एरर आ जाएगा। एक्सपेक्टेड एन इंडेंटेड ब्लॉक एक इंडेंटेड ब्लॉक तो तुरंत चाहिए ही चाहिए मुझे, क्योंकि अगर आपने कंडीशन लिखा है तो पाइथन का इंटरप्रेटर कहता है, अगर आप वाइल की कंडीशन लिख रहे हो, इसका मतलब आपको किसी ना किसी स्टेटमेंट को रिपीट करना है। बार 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 रिपीट करना है, इसलिए कम से कम एक तो होना ही चाहिए। तो बोले ठीक है, कम से कम एक दे देते हैं। तो कम से कम मैंने क्या किया, एक मतलब sum equal to sum plus i कर देता हूँ और बाकी को हटा देता हूँ। ठीक है? तो ए वाला आप देखो, बाकी को मैंने हटा दिया, यहाँ sum equal to sum plus i कर दिया। ठीक है? अब यहाँ पर इस पर्टिकुलर स्टेटमेंट में अगर आप देखो तो ये बार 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 रिपीट होना चाहिए। या रिपीटेशन अभी आपका आ नहीं रहा है अदरवाइज़ आप इस, इसको सिस्टम में चला के देखोगे तो होना क्या चाहिए? अगर i equal to one है तो देखो one less than equal to n condition true तो सम में क्या हो गया? ज़ीरो प्लस वन सम में क्या हुआ? ज़ीरो प्लस वन सम में आ गया वन लूप फिर से ऊपर जाएगा और बोलेगा आई की वैल्यू तो वन ही है। One less than equal to ten फिर कंडीशन ट्रू फिर sum equal to sum plus one फिर आई की वैल्यू क्या हुई? वन ही है one less than equal to ten ये बार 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 चलता रहेगा चलता रहेगा चलता रहेगा। तो आपके पास वन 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 आप जो इनपुट देते रहोगे देते रहोगे देते रहोगे, वो इनपुट आता रहेगा आता रहेगा और बार बार आपकी वैल्यू चलती रहेगी, ठीक है? तो हो क्या रहा है कि जैसे कि अगर मैं इसको इवेल में भी कर लूँ तो इवेल और इवेल में मैंने लिख दिया इनपुट और इनपुट फ़ंक्शन ऐसा लिया और मैंने बोल दिया एंटर अ नंबर और फिर इसको मैंने एग्जीक्यूट कराया। तो अभी देखो, अभी ये सिंपल सा आना चाहिए था, क्या आउटपुट आना चाहिए था? सिंपल आता एंटर अ नंबर अब आपने जो भी नंबर दे दिया हंड्रेड तो अभी क्या होगा? ये लूप तो आपका दिक्कत क्या कर रहा है कि ये लूप में आपका जो स्टेटमेंट है, वो आपका क्या कर रहा है? सम को ज़ीरो के साथ इनिशियलाइज करके बार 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 सम की वैल्यू में वन ऐड होता जा रहा है, लेकिन एक कंडीशन कभी टर्मिनेट नहीं हो रही है क्योंकि ये आई से चेक हो रही है। तो इस केस में आपको डबल टाइम्स आई प्रेस करना चाहिए। पहली बार आई प्रेस करो और दूसरी बार आई प्रेस करो। उससे क्या होता है, आपका कर्नल जो है वो इंटरप्ट हो जाएगा। जैसे ही कर्नल इंटरप्ट हो जाएगा तो आपका जो इनफाइनाइट लूप है वो रुक जाएगा। तो इनफाइनाइट लूप रोकने के लिए जुपिटर नोटबुक में आपको double by R double bar I press करना पड़ेगा। ठीक है? अगर डॉस सेल से काम कर रहे हो तो डॉस सेल में आपको कंट्रोल प्लस सी करना पड़ेगा। ठीक है? तो अब अगर हम पीपीटी की बात करें तो आप देखो, ये प्रोग्राम मैंने ऐड नेचुरल नंबर्स का आपको समझा दिया। आगे अगर हम बात करें तो आगे देखते हैं एग्जाम्पल्स। तो इसमें एग्जाम्पल्स में देखो, हमने यहाँ लिया i equal to one while मैंने बोला i less than equal to ten ठीक है? अब i less than equal to ten हमने लिया। अब यहाँ देखो, यहाँ one less than equal to ten है प्रिंट कर दिया i को, और i equal to i plus one होता गया, ठीक है? अब यहाँ मैं प्रिंट i भी करता जा रहा हूँ ना तो one less than equal to ten print i मतलब वन प्रिंट होगा, i की वैल्यू टू हुई तो देखो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है i equal to i plus one इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आपको कहीं ना कहीं इस लूप को रोकना है। अगर लूप को रोकना है तो आप तो या तो इंक्रीमेंट करोगे या डिक्रीमेंट करोगे। अगर वैल्यू लोअर होती तो मुझे डिक्रीमेंट करना पड़ता, अगर वैल्यू बड़ी है तो मुझे इंक्रीमेंट करना पड़ रहा है। तो अब आई की वैल्यू हो गई टू तो अगली बार two less than equal to ten condition फिर ट्रू तो प्रिंट क्या करेगा आई मतलब टू फिर थ्री फिर फोर फिर फाइव फिर सिक्स फिर सेवन फिर एट जैसे ही नाइन हुआ nine less than equal to ten होता है होता है प्रिंट हुआ नाइन फिर आई की वैल्यू हुई ten ten less than equal to ten होता है होता है, फिर हुआ टेन आई की वैल्यू इलेवन इलेवन पे फेल हुआ, अब ये बाहर का पार्ट है, ये तो आपके लूप का पार्ट नहीं है तो ये बाहर आ जाएगा, प्रिंट लिखा हुआ आएगा कंप्लीटेड। It means जो पाइथन का इंटरप्रीटर है वो इंडेंटेशन से समझता है कि कितने स्टेटमेंट वाइल के हैं। अगर इंडेंटेशन एक टैब का है, जितने भी स्टेटमेंट का, वो वाइल का होगा, जैसे ही इंडेंटेशन खत्म हो जाएगा वो आपके पूरे प्रोग्राम का पार्ट होगा। और कम से कम एक इंडेंटेशन होना कंपलसरी है। पाइथन का इंटरप्रेटर कहता है कि अगर आपने लूपिंग लगाया हुआ है तो कम से कम एक स्टेटमेंट तो आप दो। आगे बात करते हैं, इंडेंटेशन के डिफरेंस की बात करते हैं, जो मैं आपको प्रोग्राम की बात कर रहा था, ठीक है। तो देखो यहाँ, जैसे मैंने बोला i equal to one, मैंने बोला total equal to zero while i less than equal to ten, ठीक है। अब मैंने बोला प्रिंट आई, तो प्रिंट आई से तो आपका आ गया वन, और total plus equal to i, abbreviation use हो रहा है, इसका मतलब हुआ total equal to total plus i, तो टोटल कितना पड़ा हुआ है जीरो, जीरो प्लस आई मतलब जीरो प्लस वन, वन हो गया, ठीक है। ये ऐड भी करता जा रहा है और आई को इंक्रीमेंट कर दिया, आई कितना हो गया टू, तो यहाँ आएगा टू प्रिंट होगा फिर, और टू को ऐड कर देगा, फिर थ्री प्रिंट होगा, फिर थ्री को ऐड कर देगा, फोर प्रिंट करेगा, फोर को ऐड करेगा, फाइव, ऐसे करते करते टेन तक ऐड करेगा और इलेवन पे फेल हो जाएगा। जब मैं बोलूँगा sum is zero, sum is ये देखो है जीरो, ये मैंने प्लेस होल्डर रख दिया और फॉर्मेट टोटल, तो टोटल की वैल्यू यहाँ आ जाएगी, तो सम इज आ जाएगा 55। इसी सेम प्रोग्राम को अगर मैंने इंडेंटेशन प्रिंट का इधर कर दिया तो जो आपका वैल्यू तो यहाँ प्रिंट हो ही रहा था, साथ में उस नंबर का सम भी आता जाएगा, दूसरे का फिर सम, फिर तीसरे वाले का सम, ऐसे करके सम भी आता जाएगा, फोर्थ वाले का फिर यहाँ सम आ गया, फिर फिफ्थ वाले का यहाँ सम आ गया। तो इंडेंटेशन से ये फर्क आता है कि अगर इंडेंटेशन चेंज हो गया तो देखो इस पर्टिकुलर प्रोग्राम में यहाँ जो प्रिंट है वो वाइल का पार्ट हो गया और यहाँ जो प्रिंट है वो पूरे प्रोग्राम का पार्ट है। Is that clear? समझ में आ रहा बच्चे? ये दोनों डिफरेंसेस क्लियर हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं? क्लियर और नॉट? बोलो बच्चे, बोलो बच्चे।
गुड आगे बात करते हैं।
यस सर.
अब जैसे कि अगर हम इनफाइनाइट लूप की बात करें, मैंने यहाँ आपको रन करके इसको दिखाने की कोशिश की थी, ठीक है, जो वहाँ पास दिक्कत आ रहा है, ठीक है। तो अगर आप देखो तो ऐसा ही प्रोग्राम था i equal to one total equal to zero अब मैंने बोला while i less than equal to ten ठीक है। अब यहाँ देखो वन है one less than equal to ten print क्या करेगा? आई मतलब प्रिंट हो गया वन ठीक है। और मैंने total equal to total plus one मतलब यहाँ क्या होगा? इसका मतलब हो गया टोटल और इसको मैं बोल देता हूँ टोटल प्लस आई ठीक है। तो यहाँ क्या कर रहा प्रिंट कर रहा वन को, जैसे कि इस प्रोग्राम को अगर मैं लेता, ठीक है तो होना क्या चाहिए था? जैसे इसी सेम प्रोग्राम को मैं लूँ तो होना क्या चाहिए था? जैसे ऐसा है। अब यहाँ देखो, अगर इस प्रोग्राम को हम समझे तो हो क्या रहा है? जैसे i equal to one है टोटल इक्वल टू ज़ीरो है। अब ये one less than equal to ten होता है कंडीशन ट्रू तो प्रिंट कर देगा वन टोटल में क्या आ जाएगा? टोटल प्लस वन ठीक है? अब ये जो इंक्रीमेंट पार्ट है, मैं बाहर रख दिया तो फिर से वापस ऊपर जाएगा। One less than equal to ten होता है कंडीशन फिर ट्रू हो गई तो प्रिंट क्या कर देगा? वन फिर से प्रिंट वन हो जाएगा, ठीक है? अब total equal to total plus one अब बेटा यहाँ देखोगे ना, यहाँ तो आपके पास बैकग्राउंड में प्रोसीजर चल रहा है, जिसको आपको इंटरप्ट करने की ज़रूरत थी, क्योंकि आप प्रिंट करा नहीं रहे थे। यहाँ मैं अब क्या कर दे रहा हूँ, उसको प्रिंट करा दे रहा हूँ। तो अब देखो, आप इसको विजुलाइज कर पाओगे, कैसे विजुलाइज होगा देखना, ठीक है? अब अगर इसको आप रन करोगे तो विजुलाइज ऐसे होना चाहिए था, अगर मान लो मैंने इसका पाइथन का सेल चेंज किया, ठीक है, तो बैकग्राउंड के प्रोसेस को रिफ्रेश करने के लिए, और मैंने ऐसा किया, और सपोज़ that ये पूरा का पूरा लाइन अभी मैं ना लिख के केवल इतना लिखता हूँ, I equal to one I one आ गया जो आपका वैल्यू लिखा हुआ था, अब मैंने यहाँ लिखा ऐसा, तो अब देखो यहाँ होना क्या चाहिए था कि प्रिंट आई और total equal to total plus I, ठीक है। अब देखो, अब आपका जैसे ही बैकग्राउंड अगर आपका क्लियर हो गया, उस समय बैकग्राउंड रिफ्रेश नहीं हुआ था, जैसे ही क्लियर हुआ तो आपको देखो ये आउटपुट दिखेगा। कैसा दिखेगा? प्रिंट हर बार आई होता जाएगा और ये तो बाहर है तो लूप ही फेल नहीं होगा। क्यों नहीं फेल हो रहा है? कि जैसे ही प्रिंट आई हुआ, टोटल में total equal to total plus I किया, अब यहाँ पर फिर से ऊपर जाएगा, यहाँ बोलेगा I less than equal to ten होता है, तो फिर वन ही है, आई की वैल्यू बढ़ी नहीं, तो one less than equal to ten, फिर प्रिंट वन, फिर टोटल में टोटल प्लस वन करेगा, फिर print equal to one, one less than equal to ten. तो ये देखो लूप आपका चलता ही जाएगा, ये देखो ये लूप आपका चलता ही जा रहा है, ये आपका इनफाइनाइट कंडीशन, ये देखो लूप आपका चल रहा है, ठीक है। अगर आप प्रिंट नहीं करोगे ना तो दिखेगा नहीं और बैकग्राउंड में चलने लगेगा, तो आपका क्या हो जाता है ना, जैसा मैं आपको दिखा रहा था, तो पाइथन में क्या होता है, बैकग्राउंड में प्रोसेस चलती रहती है और आगे का एग्जीक्यूशन फिर लेता नहीं है, तो उसको रिफ्रेश करना पड़ता है। रिफ्रेश करने के लिए आप उसको क्लोज कर दो। अब ये देखो, अब मैं बेटा यहाँ क्या करता हूँ, simple double by I, I press कर दो, कर्नल को इंटरप्ट करना पड़ेगा। मैंने देखो एक आई और डबल आई, जैसे ही किया देखो इंटरप्टिंग कर्नल आ गया। जैसे ही इंटरप्टिंग कर्नल आएगा ये आपका रुक जाएगा, ये आपका रुक जाएगा, ठीक है।
ये आपका रुक गया। अब मैंने अगर इसको i equal to i plus one कर दिया होता तो दिक्कत नहीं थी। Is that clear clear और not clear है बेटा?
Yes sir.
ठीक है तो ये देखो जुपिटर और आइडियल के लिए मैंने आपको बता दिया ऐसा ही आता है आउटपुट आपका। ठीक है जुपिटर के लिए मैंने आपको बोला, दो टाइम आप आई प्रेस कर दो, या आपको जुपिटर में ऊपर दिख रहा था कि कर्नल इंटरप्ट करने के लिए आप यहाँ से जाके कर्नल इंटरप्ट कर सकते हैं। यहाँ मैंने आपको बताया था, एक कर्नल और यहाँ इंटरप्ट कर दो तो भी इंटरप्ट हो जाएगा, या टू टाइम I press कर दो तो आपका कर्नल इंटरप्ट हो जाएगा। जैसे ही कर्नल आपका इंटरप्ट होगा, आपको मैसेज लिखा हुआ आ जाएगा और आपका इनफाइनाइट लूप क्लोज हो जाएगा। ठीक है, डॉस सेल के लिए आपको क्या करना पड़ेगा? कंट्रोल प्लस सी यूज़ करना पड़ेगा। अब बात करते हैं do while in Python. तो अगर do while loop की बात करें हम पाइथन में, तो जो पाइथन का पाइथन इनहेंसमेंट प्रपोजल होता है, जो कमिटी है पाइथन इनहेंसमेंट प्रपोजल नाम की, that is PEP, उनने do while syntax को कभी भी अप्रूवल दिया ही नहीं, कभी भी एग्रीमेंट हुआ ही नहीं कि do while को हमको पाइथन में रखना है। उसका रीजन था, बड़ा ही क्लियर रीजन था, क्योंकि इसकी जरूरत ही नहीं है। क्यों जरूरत नहीं है? Do while में क्या होता था बताओ। अगर अपन पुरानी लैंग्वेजेस की बात करें, जैसे कि सी, सी प्लस प्लस की बात करें, तो डू ऐसा होता था और फिर लास्ट में याद करो वाइल होता था, वहाँ करली ब्रेसेस होता था, पाइथन में करली ब्रेसेस नहीं होता, इंडेंटेशन होता है। यहाँ टेस्ट कंडीशन होता था और यहाँ याद करो सेमी कॉलन से टर्मिनेट होता था, यहाँ सेमी कॉलन होता था। ठीक है, तो डू में क्या होता था, पूरा का पूरा स्टेटमेंट एक बार एग्जीक्यूट हो गया और लास्ट में वाइल कंडीशन चेक होती थी। अगर ये कंडीशन ट्रू हुआ तो फिर से आप एग्जीक्यूट करो और फिर से लास्ट में आप जाके वाइल कंडीशन चेक करोगे। तो अगर इसको आपको देखना है ना, तो आप सिंपल वाइल के अंदर if if condition लगा दो, कुछ ऐसा ही बिहेवियर मिल जाएगा। जैसे मैंने वाइल ट्रू किया, मतलब कंडीशन ट्रू है, तो आपका कोड है वो एग्जीक्यूट होगा, और किसी कंडीशन पे इसको ब्रेक कर दो, तो जैसे ही ब्रेक किया इसका मतलब ये एग्जिट लेवल पे आपका कंट्रोल हो रहा है। ब्रेक करने से क्या होगा, वाइल का पूरा का पूरा जो स्टेटमेंट है वो टर्मिनेट हो जाएगा। If condition break हुआ ना तो क्या होगा, ब्रेक होते ही पूरा का पूरा टर्मिनेट हो जाएगा, तो वाइल लूप भी टर्मिनेट हो जाएगा। ठीक है, तो जो do while में आप लास्ट में लास्ट लेवल पे आप टर्मिनेट करते थे, आप सिंपल वाइल के अंदर if condition में ब्रेक लगा के भी कर सकते थे। इसलिए do while Python में नहीं रखा गया, या जो पाइथन का इनहेंसमेंट प्रपोजल है, कमिटी है पीईपी नाम की, उनने कभी भी इसको एग्रीमेंट अप्रूव नहीं किया, क्योंकि इसकी जरूरत ही नहीं है। ये सिंपल हम दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। जैसे कि देखो, अगर मैंने बोला i equal to one, while true, while true लिखे मतलब कंडीशन ट्रू है। ठीक है, अब ये ट्रू हर समय रहेगा क्योंकि आप ट्रू ही लिख रहे हो, ध्यान रखना ये इनफाइनाइट लूप है, लेकिन मैंने यहाँ इफ कंडीशन लगा दी है तो ये ब्रेक हो जाएगा। अदरवाइज सिंपल अगर वाइल ट्रू लिख दे तो कभी फॉल्स नहीं होगा, जब तक कि उसके अंदर, उसके लूप के अंदर हम कुछ ऐसी कंडीशन ना दे जहाँ से वो टर्मिनेट हो। तो जैसे मैंने बोला प्रिंट आई, तो I equal to one था, वन प्रिंट हो गया, आई की वैल्यू हुई टू। ठीक है, अब देखो ये बोलेगा कि टू ग्रेटर देन फाइव होता है, टू ग्रेटर देन फाइव होता है, कंडीशन फॉल्स तो ब्रेक नहीं होगा। फिर वाइल ट्रू प्रिंट क्या करेगा टू, फिर आई की वैल्यू कितनी हो गई टू प्लस वन थ्री, फिर एक कंडीशन फॉल्स नहीं होगी, ट्रू नहीं होगी, फिर ऊपर जाएगा थ्री आ गया, फिर ये फोर हो गया, फोर पे भी फेल नहीं हुआ, फोर आ गया, फिर आई की वैल्यू जब फोर हुआ तो फोर तक तो प्रिंट आ गया हमारा। अब आई की वैल्यू हमारी फाइव, अब फाइव ग्रेटर देन फाइव तो नहीं होता, कंडीशन फिर फॉल्स है, ये वाला ब्रेक नहीं होगा, फिर ऊपर गया प्रिंट क्या कर देगा फाइव, और वाइल कंडीशन तो आपका ट्रू ही हो रहा है, फाइव आया, आई की वैल्यू आपने बोला फाइव प्लस वन सिक्स। अब इफ कंडीशन चेक करेगा सिक्स ग्रेटर देन फाइव होता है क्या, जैसे ही फाइव से बड़ी वैल्यू आई सिक्स, तो ये कंडीशन ट्रू हो गई और ब्रेक हुआ। जैसे ये ब्रेक मिलेगा ये पूरा वाइल लूप, ये पूरा वाइल लूप आपका टर्मिनेट हो जाएगा, ब्रेक से बाहर आ जाएगा, ठीक है। तो इसलिए आपका आया हुआ output one two three four five. तो ये ऐसा लग रहा है कि एग्जिट लेवल पे, ये आपका एग्जिट लेवल है ना, ये आपका एंट्री लेवल है, ये आपका एग्जिट लेवल है। एग्जिट लेवल पे भी आप चेकिंग कर पा रहे हो, जो कि डू वाइल में करते थे। तो ये डू वाइल का ही एक तरीका है जो आप सीधे तरीके से इंप्लीमेंट कर सकते हो, जिसको डू वाइल से यूज करने की जरूरत नहीं है, इसलिए पाइथन में डू वाइल नहीं होता है। Is that clear to all of you? Yes और नो? बोलो बच्चे, यहां तक बात क्लियर है?
Clear sir.
ठीक है, बढ़ते आगे।
Yes sir.
अब पाइथन में एक और आपके पास वेरिएंट है वाइल का, that is while else. While else कुछ नहीं है, समझो, बड़ा ही सिंपल सा है। होता क्या है, आपके पास एक वाइल कंडीशन होगी, ठीक है, और else के पास कभी भी कंडीशन तो होता नहीं है, else के पास कभी भी कंडीशन तो होता नहीं है। तो वाइल कंडीशन जो आपका होगा वो आपका जब तक ये कंडीशन ट्रू रहेगा इसके ब्लॉक एग्जीक्यूट होते रहेंगे, जैसे ही फॉल्स हुआ तो else एग्जीक्यूट हो जाएगा। ध्यान रखना, वाइल कब तक चलता रहेगा, जब तक कि उसका कंडीशन ट्रू होता रहेगा। जैसे ही आपका वाइल का कंडीशन फेल हुआ तो else एग्जीक्यूट हो जाएगा। जैसे कि देखो, ये आपका वाइल, अब यहां आप ब्रैकेट लगा सकते हो चाहो तो, या ना भी रहे तो ऑप्शनल है। तो वाइल कंडीशन, इसका इंडेंटेड स्टेटमेंट, तो ये आपके वाइल के स्टेटमेंट हो गए। फिर वाइल के बाद देखो else और else का कोलन, else के साथ कभी भी कभी भी कोई भी टेस्ट कंडीशन नहीं होता है, else के बाद कभी भी कोई टेस्ट कंडीशन नहीं होता है, क्योंकि else फॉल्स कंडीशन के लिए होता है। तो ये बेटा जब टेस्ट कंडीशन जितनी बार ट्रू होगा उतनी बार ये आपके जो इंडेंटेड स्टेटमेंट है वो एग्जीक्यूट होंगे वाइल वाले, वाइल वाले। जैसे ही वाइल का कंडीशन फॉल्स हुआ else का पूरा का पूरा ब्लॉक एग्जीक्यूट हो जाएगा। ठीक है, तो अब यहां पास एक डाउट आता है, मैं अगर आपसे पूछूं, सिंपल मैं डाउट बताने से पहले आपसे पूछता हूं बेटा, जैसे while else है, अगर मैं यहां लिखूं while और वाइल के बाद <coughs> वाइल का तीन लाइन है, देखो इंडेंटेशन से समझ में आ रहा है। और मैं पूरे प्रोग्राम में प्रिंट लिख दूँ, ठीक है? तो एक एक प्रोग्राम ऐसा हो गया, एक दूसरा प्रोग्राम बनाता हूँ मैं, उसमें वाइल लिखता हूँ, ठीक है? और <coughs> सॉरी वाइल में मैंने एक तो तीन लाइन लिखी और फिर उसका else लिखा और else में प्रिंट लिख दिया। else में प्रिंट लिख दो, ठीक है? तो समझना, ये दोनों प्रोग्राम में जब तक ये वाइल चलेगा, ये स्टेटमेंट आपके रिपीट होते रहेंगे। जैसे ही वाइल फॉल्स हुआ else का प्रिंट एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है? Case number one case two की बात करते हैं। जब तक वाइल का टेस्ट कंडीशन ट्रू होगा, ये पूरे स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो जाएँगे। जैसे ही फेल होगा तो ये प्रिंट पूरे प्रोग्राम का है तो ये अपने आप एग्जीक्यूट होगा। तो इन दोनों में कोई डिफरेंस दिख रहा है? बोलो बच्चे। इन दोनों में कोई डिफरेंस है या नहीं है? ये जो मैंने दोनों केसेस बताए, इन दोनों में कोई डिफरेंस लग रहा है या नहीं लग रहा? जल्दी बताओ। कोई भी डिफरेंस बोलो बच्चे। कोई आउटपुट में या किसी चीज़ में, यहाँ भी तीन स्टेटमेंट मान लो ये दोनों सेम ही है, ठीक है? यहाँ else में प्रिंट जो लिखा है, यहाँ भी प्रिंट बाहर लिखा हुआ है और वही प्रिंट है। जो आउटपुट हम यहाँ लेना चाहते हैं, वही आउटपुट हम यहाँ लेना चाहते हैं। तो इस केस में दोनों ही केसेस में कोई डिफरेंस है या नहीं है? क्वेश्चन समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? कोई भी बच्चा, कोई भी बता सकते हो। बोलो बच्चे।
सर ये जो सेकंड केस है इसमें हर बार प्रिंट होगा सर।
ना ना ना, ये पूरे प्रोग्राम का प्रिंट है बेटा। देखो इंडेंटेशन देखो वाइल के बराबर रखा है मैंने। इंडेंटेशन मैंने वाइल के बराबर रखा हुआ है। और इसके अंदर वाले स्टेटमेंट अलग लिखे हैं मैंने। ये वाइल का पार्ट नहीं है, ये पूरे प्रोग्राम का पार्ट है। तो एक ही बार ये भी प्रिंट होगा। ये बात समझ में आई कि नहीं आई?
अ, सर ये एक बार प्रिंट होगा सर और जो else वाला है सर वो जब वाइल नहीं चलेगा जब प्रिंट होएगा।
अच्छा ठीक ठीक ठीक, अब सुनना मेरी बात। नाम क्या बेटा तेरा?
आशीष।
आशीष देख, इसमें भी समझना मेरी बात को। जब यहाँ पास टेस्ट कंडीशन ट्रू होगा, ठीक है, ये टेस्ट कंडीशन है, जितनी बार ट्रू होगा ये पूरे स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होंगे या नहीं होंगे बता? होंगे? और ठीक है, और जैसे ही वाइल फॉल्स हुआ ये प्रिंट चल जाएगा अपने आप, क्योंकि ये पूरे प्रोग्राम का पार्ट है।
तो होंगे सर. Yes sir.
यहाँ देखते हैं क्या होगा।
Yes sir.
यहाँ आपके पास टेस्ट कंडीशन है, जितनी बार टेस्ट कंडीशन आपके ट्रू है ये पूरे स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हो गए, हो गए या नहीं हो गए बता?
Yes sir. Yes sir.
और जैसे ही फेल होगा else का प्रिंट हो जाएगा। मतलब ये दोनों प्रोग्राम के रिजल्ट तो सेम ही आएँगे।
Yes.
बस एक क्या हो रहा है, एक में वाइल के फेल फेल होने पे else चल रहा है तो कोई बात नहीं है वाइल फेल हो रहा है तो पूरे प्रोग्राम का जो प्रिंट अकेला पड़ा हुआ वो प्रिंट हो रहा है। लेकिन दोनों के लॉजिकल कोहेरेंस में या लॉजिकल कोरिलेशन में कोई अंतर नहीं है। तो बात यही आती है कि while else की ज़रूरत ही क्या है? While else की जगह तो हम प्रिंट ही करा लेते ना। बात समझ में आई या नहीं आई? समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है? किसी को डाउट है बेटा? बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो यहाँ एक डाउट तो हमें आनी चाहिए कि बेटा अगर हम वाइल और प्रिंट लिख दें सिंपल प्रिंट पूरे प्रोग्राम का पार्ट बना दें वाइल का पार्ट ना बनाए तो भी प्रिंट होगा। मल्टीपल प्रिंट लग लिख दो तो भी प्रिंट होगा। और यहाँ else के अंदर प्रिंट मल्टीपल या सिंगल लिख दो तो वाइल के फेल होने पे वो भी प्रिंट होगा। तो इन दोनों के कोरिलेशन में तो कोई डिफरेंस है नहीं, दोनों के लॉजिकल कंसेप्ट में कोई डिफरेंस है नहीं तो what is the need of while else clear और नॉट बेटा किसी को समझ में नहीं आया, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, समझो मेरी बात को। बड़ा ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। सबको समझ में आ गया? अनम्यूट करके बोलो, आया या नहीं आया? बताओ बच्चे।
Yes sir.
Good तो मेरे पास क्वेश्चन ये है बेटा। Many programmers have a doubt that if the statement of the additional else part were placed right up the, the while loop without an else, ठीक है, they would have been executed anyway, wouldn't they? Then what is the use of else? इसको समझने के लिए हम ब्रेक को समझेंगे, ठीक है? अगर बेटा इस प्रोग्राम में मैं ऐसे ही बताऊँ तुम्हें, यहाँ कहीं भी ब्रेक मिल जाए, यहाँ कहीं भी ब्रेक मिले, जैसे वाइल में अगर मैंने ब्रेक लिख दिया, समझो मेरी बात को, वाइल में अगर ब्रेक लिख दिया, वाइल के अंदर if condition लगा के ब्रेक अगर मैंने लिख दिया, तो केवल वाइल ब्रेक होगा कि else भी ब्रेक हो जाएगा? बताओ, आपको आंसर अपने आप मिल जाएगा। तुम्हें क्या लगता है? वाइल के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, कोई if condition लगाऊँगा और ब्रेक लगा दूँगा, तो केवल वाइल ब्रेक होगा या if else भी ब्रेक हो जाएगा? बताओ जल्दी, तुम्हें जो लगता है बेटा बताओ, बस यहीं से लॉजिक क्लियर हो जाएगा। इसी पेज से मैं आपको लॉजिक क्लियर कर दूँगा, इसी स्लाइड से लॉजिक क्लियर कर दूँगा। बोलो बेटा। अच्छा सिंपल अगर मान लो वाइल के अंदर अगर मैंने इफ़ लिखा और इफ़ के अंदर ब्रेक लगा दिया तो वाइल लूप टर्मिनेट होगा या नहीं होगा, ये बताओ जल्दी।
चलो वाइल टर्मिनेट हो जाएगा।
वाइल टर्मिनेट हो जाएगा, मानते हो? अगर while else है तो पूरा का पूरा while else terminate हो जाएगा। फिर से समझो, अगर while else है और मैंने वाइल के अंदर if condition के अंदर ब्रेक लगाया तो पूरा का पूरा while else terminate हो जाएगा। Is that clear और not? Clear और नॉट? ध्यान रखना, while else के केस में अगर मैंने ब्रेक वाइल के अंदर if condition के साथ लगाया तो जैसे ही ब्रेक की कंडीशन सेटिस्फाई होगी while else पूरा का पूरा टर्मिनेट हो जाएगा। लेकिन अब इस दूसरे केस की बात करें, अगर मैंने यहाँ इफ़ के साथ ब्रेक लगाया और कंडीशन सेटिस्फाई हुई तो ये वाला प्रिंट एग्जीक्यूट होगा या नहीं होगा? कोई भी ये वाला प्रिंट एग्जीक्यूट होगा या नहीं होगा? जल्दी बताओ। जल्दी बताओ।
होगा एग्जीक्यूट।
वेरी गुड होगा, क्यों? क्योंकि ये वाइल का पार्ट है नहीं, लेकिन यहाँ क्या हो रहा है? वाइल के साथ आपने else लिखा है तो अगर आपने इफ़ के साथ ब्रेक लगा के और इसको टर्मिनेट करने की कोशिश की और कंडीशन सेटिस्फाई हो गया तो एक कंप्लीट वाइल और else आपका क्या हो जा रहा है? टर्मिनेट हो जा रहा है। तो ए वाला प्रिंट कभी भी एग्जीक्यूट नहीं होगा अगर वाइल आपका टर्मिनेट होता है, क्योंकि else भी टर्मिनेट हो जाएगा, लेकिन ये बाहर वाला प्रिंट ऑलवेज एग्जीक्यूट होगा क्योंकि ये वाइल का पार्ट नहीं है। यही अंतर है और ये केवल ब्रेक से अंतर समझ में आएगा कि हमें ब्रेक अगर करना चाहते हो तब जाके इसका डिफरेंस समझ में आएगा, इसीलिए इसको पाइथन में while else की कंडीशन रखी गई है। ठीक है, तो हमारी चीजें यहाँ पर खत्म होती हैं कि normally a while loop ends only when the test condition in the loop become false, लेकिन हम ब्रेक के थ्रू इसको प्रीमेच्योरली क्या कर सकते हैं, टर्मिनेट कर सकते हैं। अगर ब्रेक से आप टर्मिनेट करते हो और अकेला वाइल है तो वाइल टर्मिनेट हो जाएगा, लेकिन while else है तो while else part भी टर्मिनेट हो जाएगा, else भी एग्जीक्यूट नहीं होगा, ध्यान रखना। ठीक है, तो वाइल अगर आपका टेस्ट एक्सप्रेशन है और आपने if condition के अंदर ब्रेक लगाया तो ब्रेक क्या करता है, वाइल से बाहर कर देता है, लेकिन अगर while else है तो else भी आपका टर्मिनेट हो जाएगा। जैसे कि देखो, अगर मैंने ये प्रोग्राम बनाया और लिखा मैंने i equal to one, मैंने बोला while i less than six, मैंने क्या बोला, while i less than six, print किया आई मैंने, प्रिंट आई किया। अब जब मैंने प्रिंट आई किया तो वन आ जाएगा, आई को one plus i equal to i plus one तो टू हो गया। ये कंडीशन चलती रहेगी, फाइव तक चलेगा और सिक्स पे फेल हो जाएगा, तो फाइव तक प्रिंट हो गया। else में आपने लिखा है print i is no longer less than six, जैसे ही वाइल फेल हुआ तो else का पार्ट एग्जीक्यूट हो गया, i is no longer less than six. ठीक है, फिर उसके बाद अगर आप देखो तो मैंने i equal to one while i less than six print i और i plus equal to one, i is no longer less than six, तो आपका अब आप देखो यहाँ मैंने इसको else में ना रखते हुए पूरे प्रोग्राम में रखा तो भी कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ये फेल होगा, जैसे ये फेल होगा वैसे ये आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो else में लिखे ना लिखे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। यहाँ आउटपुट आपका दोनों का सेम आ रहा है, देखो यहाँ भी आउटपुट आपका सेम आ रहा है, i is no longer than less than six, because ये तो आपका एग्जीक्यूट होगा ही होगा क्योंकि आपके प्रोग्राम का बाहर का पार्ट है। जैसे ही आपका while loop terminate हुआ ये प्रिंट हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं, अगर इसको मैंने प्रोग्राम का पार्ट कर दिया तो हर बार आपका i is no longer less than six ऐसे करके आता जाएगा। अब मैंने क्या किया, अब देखो, अब मैंने कर दिया while i less than six और प्रिंट आई किया मैंने, और मैंने बोला if i equal to equal to three हो तो ब्रेक कर दे, i equal to equal to three हो तो ब्रेक कर दे। ठीक है, अब देखो जैसे ही आई हुआ और यहाँ देखो आई प्लस वन लिखा हुआ है, इस इफ़ का पार्ट है तो ब्रेक को मैंने एक और इंडेंट आगे भेजा है, ध्यान रखना। तो क्या होगा, सबसे पहले प्रिंट हुआ वन वन होने के बाद चेक होगा कि one equal to equal to three है क्या? नहीं है। तो ब्रेक पे नहीं जाएगा, आई को करेगा two two less than six होता है, फिर आएगा टू टू को चेक करेगा, ये भी कंडीशन सही नहीं हुई, फिर three three less than six होता है, थ्री प्रिंट हो गया, three equal to equal to three break जैसे ही ब्रेक आएगा, ये पूरा का पूरा वाइल लूप टर्मिनेट हो जाएगा, ये पूरा वाइल लूप टर्मिनेट हो गया। अगर मैंने आई को i equal to equal to three में i plus one equal to one करूँ, समझो मेरी बात को, तो क्या होगा आपका, इसको जैसे ही i equal to one है, one less than six print one हुआ। अब यहाँ पास क्या चेक होगा, i equal to equal to three, मतलब one equal to equal to three है क्या? नहीं, तो फिर से आई की वैल्यू ऊपर वन ही रहेगी, इंक्रीमेंट हुआ ही नहीं, वन लेस देन सिक्स, फिर वन आएगा। ऐसा बार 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 चलता ही रहेगा, क्योंकि वन को आप इंक्रीमेंट ही नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि ये वाली कंडीशन कभी भी आपकी ट्रू नहीं होगी, तो इनफाइनाइट लूप तक चलता रहेगा। ठीक है, अब आगे, अब देखो ये अब आपका लूप हुआ, आप वन है, one less than equal to ten है, कंडीशन ट्रू तो वन आ गया, one equal to equal to five तो होता नहीं है, ठीक है, तो प्रिंट आई मतलब वन, आई को कर दिया टू, अब फिर टू से चेक होगा, two less than equal to ten, two equal to equal to five तो नहीं होता, प्रिंट कर देगा टू, ऐसे ही three four, four plus one कितना हुआ five, five less than equal to ten, condition true, लेकिन five equal to equal to five है तो ब्रेक हो गया। अब जैसे ही ब्रेक हुआ, ये जो आपका वाइल और else है पूरा टर्मिनेट हो जाएगा और बाहर आ जाएगा, पूरे को स्किप कर देगा। ठीक है, अब अब मैंने यहाँ else में ना लिखते हुए प्रिंट को कंप्लीटेड जो लिखा, आप देखो पुराने वाले में else में प्रिंट कंप्लीटेड था तो ये नहीं चला क्योंकि ब्रेक मिल गया। सेम प्रोग्राम में मैंने else नहीं लगाया और प्रिंट बाहर लगा दिया। अब ये क्या होगा, फिर से फोर के बाद ब्रेक हो जाएगा क्योंकि फाइव पे five equal to five break हुआ, तो ये केवल वाइल लूप से बाहर होगा, वाइल लूप से बाहर हुआ, लेकिन ये प्रिंट तो पूरे प्रोग्राम का है, ये आपका एग्जीक्यूट होगा ही होगा। यही डिफरेंस होता है इन दोनों में। ठीक है, अब देखो simple i equal to one, one less than equal to ten, print one, two, फिर three, four, five, six, seven, eight, nine, nine plus one हुआ ten, ten less than equal to ten, फिर आएगा टेन प्रिंट हो गया, ten plus one eleven, eleven less than equal to ten नहीं होता है, तो ये आपका वाइल लूप आपका फेल हुआ। जैसे ही फेल हुआ else एग्जीक्यूट होगा, कंप्लीटेड। इसमें हमने ब्रेक लिखा ही नहीं है, अब ब्रेक नहीं लिखा है तो हम टर्मिनेट नहीं कर रहे हैं। continue क्या किसके लिए होता है, continue क्या करता है, करंट ब्लॉक को स्किप करके फिर से आपके स्टार्टिंग इटरेटिव स्टेटमेंट पे ले जाता है, फिर से स्टार्टिंग इटरेटिव स्टेटमेंट पे। तो देखो अगर अपन बात करें i equal to zero है, While i less than ten while i less than ten तो अब अगर यहाँ पास देखें तो i less than ten हुआ तो ज़ीरो लेस देन टेन है कंडीशन ट्रू आई को कर दिया i plus one तो आई हो गया वन अब one percent two not equal to zero condition true तो बोलेगा continue अब देखो ये इफ़ का जो लाइन है वो एक इंडेंटेड आगे है, यहाँ से चलाओगे तो एरर आएगा, एक आगे तक चलाना पड़ेगा ना, एक और आगे तक तो उसका समझ में आएगा उसका स्टेटमेंट है। जैसे ही continue करेगा फिर से while लूप के पास भेज देगा, ठीक है? तो आई की वैल्यू वन हो चुकी थी वन लेस देन टेन होता है कंडीशन ट्रू अब आई की वैल्यू हो गई one plus one two two percent two not equal to zero condition false तो प्रिंट करेगा टू को टू आ गया। फिर से क्या करेगा, आई की वैल्यू हो गई, आई की वैल्यू तो आपकी टू हो चुकी है, two less than ten condition true अब आई की वैल्यू हो गई थ्री थ्री पे क्या हो जाएगा, फिर ट्रू हो जाएगा तो continue से वाइल पे चला जाएगा तो थ्री को प्रिंट नहीं कर पा रहा है। continue जैसे ही मिलता है, फिर से लूप पे स्टार्ट पे भेज देता है, जहाँ भी इटरेटिव स्टेटमेंट होता है वहाँ भेज देता है, ठीक है? तो फिर वापस ऊपर नहीं गया, सॉरी फिर वापस ऊपर चला गया तो थ्री प्रिंट नहीं होगा। अब आई की वैल्यू हो गई फोर फोर पे फेल होगा तो प्रिंट आई आएगा, फोर प्रिंट हो गया। फोर लेस देन टेन होता है, कंडीशन ट्रू, तो फोर प्लस वन फाइव, फिर five percent two not equal to zero condition true, continue पे चला जाएगा। तो आप देखो ऑड नंबर पे continue हो जा रहा है, ऑड नंबर पे continue हो जा रहा है, तो इवन नंबर प्रिंट होते जा रहे हैं और टेन तक प्रिंट आपके इसलिए हो रहे हैं क्योंकि नाइन पे चला, अब नाइन लेस देन टेन होता है, अंदर आएगा ten plus one, nine plus one ten, ten percent two not equal to zero, ये वाला continue नहीं आएगा, प्रिंट टेन करेगा, और जैसे ही ten less than ten check करेगा फेल, तो बाहर आ जाएगा, तो टेन तक प्रिंट करके बाहर आ जाएगा। Is that clear to all of you? Yes और नो? बोलो बच्चे, क्लियर है नहीं है? यहाँ तक बात समझ में आ गई सभी को?
Yes sir.
ठीक है, अगला पास वाला हमने कंडीशन पहले भी देखा था, अगर i equal to zero है, while i less than ten, zero less than ten, i की वैल्यू होगी zero plus one, one, one percent two not equal to zero, तो पास कर दे रहा है, ठीक है, पास कर दिया इसने। आगे बढ़ेगा, वन के पास जाएगा, वन लेस देन वन हो चुका है तो one less than ten, one plus one कितना हो गया two, two percent two not equal to zero, condition fail. लेकिन इसके बाद कुछ प्रिंट स्टेटमेंट नहीं लिखा है ना, तो दोनों ही केस में बस यहाँ पर बस चेक करता जाएगा, बढ़ता जाएगा, चेक करता जाएगा, बढ़ता जाएगा। कब तक? जब तक ये देखो नाइन पे चला, नाइन लेस देन टेन और नाइन प्लस वन कितना हो गया, आई की वैल्यू टेन हो गई। अब ten percent two not equal to zero, pass वाले से कोई मतलब ही नहीं है, आई की वैल्यू टेन हो गई। अब जैसे ही आई की वैल्यू टेन हुई, टेन लेस देन टेन होता है क्या? नहीं, बाहर आएगा, अपने आप else एग्जीक्यूट करेगा तो प्रिंट आई, तो लास्ट वैल्यू टेन है जिसपे वो फेल हुआ था, इसलिए प्रिंट टेन हो रहा है। अब आगे बात करें तो देखो, अगर आई की वैल्यू जीरो है, और while i less than four तो ज़ीरो लेस देन फोर होता है कंडीशन ट्रू आई की वैल्यू हो गई ज़ीरो प्लस वन तो आई की वैल्यू कितनी हो गई? ज़ीरो प्लस वन ठीक है? तो आई की वैल्यू हो गई वन अब one percent two not equal to zero condition true तो उसने बोला पास पास को जो पाइथन का इंटरप्रीटर है वो समझता है कि नल स्टेटमेंट है। पास को क्या समझता है? कि नल स्टेटमेंट है। हम किस लिए रखते हैं? अगर आप देखो तो पास वहाँ यूज़ किया जाता है जब आपके पास कोई स्टेटमेंट एग्जीक्यूट कराने के लिए नहीं है, कोई स्टेटमेंट देने के लिए नहीं है तो आप सिंपल लिख देते हो पास, कि मेरे को कुछ नहीं लेना। लेकिन अगर पास के बाद कोई दूसरा स्टेटमेंट है तो उसको प्रिंट करेगा, ये ध्यान रखना। देखो ये वाइल का पार्ट है, वाइल का इफ़ पार्ट है, और इफ़ के पार्ट के लिए मुझे एक इंडेंटेड आगे बढ़ना है, तो एक इंडेंट इसका भी आगे है, तो मतलब ये इफ़ का पार्ट है। जो पाइथन का इंटरप्रेटर है वो इफ़ का समझेगा, और इस इफ़ का else है, क्योंकि इन दोनों का अलाइनमेंट सेम है, तो इस इफ़ के फेल होने पे else आएगा। तो देखो जब ज़ीरो लेस देन फोर था, आई की वैल्यू हो गई वन, अब one percent two, one percent two not equal to zero, condition true, तो अंदर आएगा, बोलेगा प्रिंट welcome, और एंड में मैंने इसको स्पेस दे दिया, इसका मतलब लाइन चेंज नहीं करेगा, तो welcome आ गया। देखो क्या आया, welcome, ठीक है। अब क्या होगा, else पे नहीं जाएगा, इस if else पे नहीं, इफ़, इस इफ़ के else पे नहीं जाएगा, लेकिन वाइल अभी फेल नहीं हुआ है, वाइल में आई की वैल्यू वन है। अब दूसरी बार चेक करेगा, वन लेस देन फोर होता है क्या, फिर अंदर आएगा, आई की वैल्यू कर देगा टू, आई की वैल्यू हो गई two, two percent two not equal to zero, condition false, क्योंकि टू को टू से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर ज़ीरो आएगा, तो इफ़ का ये पोर्शन फॉल्स हो गया, else पे जाएगा, प्रिंट करेगा आई, तो आई की वैल्यू कितनी है टू, इसलिए टू आ गया। लेकिन लाइन चेंज नहीं करेगा क्योंकि मैंने एंड के साथ बैकस्लैश एन बाय डिफ़ॉल्ट होता है, यहाँ बैकस्लैश एन ना देते हुए स्पेस दे दिया हुआ है, तो प्रिंट नहीं चेंज करे, सॉरी लाइन चेंज नहीं करेगा, केवल स्पेस आएगा। अब बेटा अभी भी फेल नहीं हुआ है, while loop पे फिर से जाएगा, आई की वैल्यू टू हो चुकी है, टू लेस देन फोर होता है, देखो तो कंडीशन चेक करेगा टू लेस देन फोर, जैसे ही देखेगा टू लेस देन फोर है क्या, कंडीशन फिर से ट्रू हुई, आई की वैल्यू हो गई थ्री, इस बार हो गया बेटा आई की वैल्यू थ्री। चलो बढ़ते हैं आगे, three percent two not equal to zero, three को टू से डिवाइड करोगे तो वन आएगा, तो one not equal to zero condition true, बोलेगा पास, लेकिन फिर से एक स्टेटमेंट मिल गया तो welcome, और लाइन चेंज नहीं होगा, ठीक है। अब आई की वैल्यू हुई three, three less than four, फिर से while loop चेक होगा, तो three less than four, three less than four, I की वैल्यू हो गई four, four percent two not equal to zero, अब आई की वैल्यू हो गई फोर, ध्यान रखना, तो four percent two not equal to zero, condition false, print करेगा आई फोर और लाइन चेंज नहीं करेगा। अब जब जाके four less than four check करेगा तो कंडीशन फॉल्स हो गई, इसलिए यहीं तक आउटपुट आएगा welcome to welcome four. Is that clear to all of you, yes और नो? क्लियर और नॉट? बोलो बच्चे, क्लियर है या नहीं है?
Yes sir.
ठीक है। मतलब पास अगर अकेला लाइन है मतलब कुछ भी नहीं देना। पास मतलब नन, कुछ भी एग्जीक्यूट नहीं करना है, कोई ऑपरेशन नहीं परफॉर्म होगा, सिंपल इग्नोर कर देगा। मतलब अगर हम बात करें तो प्रोग्रामिंग जो पास है, जो पास स्टेटमेंट है, वो सिंपल नल स्टेटमेंट है। और ये ध्यान रखना, कमेंट नहीं है, लेकिन ये the difference between a comment and a pass statement in Python is that while the interpreter ignores a comment entirely, pass is not ignored. Pass ignore नहीं होता, बस कुछ प्रिंट नहीं होगा, नो ऑपरेशन बताता है। लेकिन पास के अंदर अगर पास के बाद कोई स्टेटमेंट है तो उसको प्रिंट करेगा, मतलब पास से टर्मिनेशन नहीं हो जाता, पास से कुछ आगे नहीं बढ़ जाता। पास को जो पाइथन का इंटरप्रेटर है रीड करता है और जान जाता है इससे कुछ भी प्रिंट नहीं करना है, कोई भी ऑपरेशन नहीं परफॉर्म करना है। आगे बात करते हैं। अब यहाँ मैंने I equal to zero लिखा है। अब फिर से चेक करते हैं, zero less than four, condition true, I की वैल्यू हो गई पहले zero, sorry zero plus one, one, sorry, अब हो गई वन, आई की वैल्यू हो गई वन। अब one percent two not equal to zero, condition true, तो बोला पास। पास मतलब उसके बाद कोई भी स्टेटमेंट है ही नहीं, तो कोई दिक्कत ही नहीं है, इस इफ का else है। तो अब फिर से लूप जाएगा ऊपर, वन लेस देन फोर, तो अब one less than four, condition true, I की वैल्यू हो गई टू, ठीक है, इस लाइन से आई की वैल्यू हो गई two, two percent two not equal to zero, condition false, else में जाएगा, प्रिंट कर देगा आई को टू, लाइन चेंज नहीं होगा। अब ऊपर जाएगा टू लेस देन फोर चेक करेगा, आगे लाइन में जाएगा, कंडीशन ट्रू है तो टू प्लस वन थ्री, तो आई की वैल्यू हो गई three, three percent two not equal to zero, condition true, बोलेगा पास, कुछ भी नहीं देना मुझे आउटपुट, ठीक है। अब आई की वैल्यू हुई, चेक होगी थ्री लेस देन फोर से, three less than four condition true, I की वैल्यू हो गई four, four percent two zero के बराबर आता है तो इसकी कंडीशन फॉल्स, else में जाएगा, आई को प्रिंट कर देगा तो फोर प्रिंट हो गया, ठीक है।